रायपुर लोकसभा सीट के लिए भी वोटों की गिनती का काम जारी है। इस सीट पर 14 राउंड में मतगणना होगी। रायपुर लोकसभा के लिए सेजबहार सेंटर और बलौदा बाजार में मतगणना चल रही है। रायपुर से विधायक बृजमोहन अग्रवाल भाजपा उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं कांग्रेस ने पूर्व विधायक विकास उपाध्याय को टिकट दी है। इस सीट को भाजपा का मजबूत गढ़ माना जाता है। रायपुर एक महत्वपूर्ण औद्योगिक और व्यापारिक केंद्र है। आइए डालते हैं इस सीट के राजनीतिक परिदृश्य पर एक नजर। Hello hello one two three.
आप कुछ बोलने के लिए बोला जाए उनके बारे में।
आप चंद्राकर जी हमारे साथ हैं, डॉक्टर अजय चंद्राकर जी, आपसे जानना चाहेंगे बृजमोहन अग्रवाल यहाँ से इस बार जो है प्रत्याशी है भाजपा के, काफ़ी वरिष्ठ यहाँ पर जो है विधायक हैं, पिछले आठ बार से विधायक हैं यहाँ पर।
जी। जी।
किस तरह देखते हैं इस बार बृजमोहन अग्रवाल को यहाँ पर मैदान में उतारा गया और उनके खिलाफ यहाँ पर अगर बात करें तो विकास उपाध्याय कांग्रेस कांग्रेस के टिकट से चुनाव लड़ रहे हैं यहाँ पर।
देखिए अंकित जी, बृजमोहन अग्रवाल के राजनीति की चर्चा करें तो हम लोग उसके छात्र जीवन की राजनीति के साक्षी हैं। उनको वहाँ उनको पराजित होते हुए भी पहला चुनाव देखे थे, उसके बाद कभी भी उनको पराजय का मुंह का सामना नहीं देखना पड़ा। रायपुर शहर और ग्रामीण होता था उस समय से लेकर के यह सिलसिला जारी है। इसका मतलब है कि वो अपने परफॉर्मेंस से या जनता के सेवक के रूप में एक गहरा छाप छोड़े हुए हैं। लेकिन जो पिछला विधानसभा चुनाव हुआ रायपुर संसदीय क्षेत्र में, भाटापारा सीट को छोड़ दें, बाकी सभी जगह बीजेपी को सफलता हासिल मिली और स्वयं रायपुर दक्षिण से रिकॉर्ड मतों से जीते। बृजमोहन जी कुछ समय पहले एक स्टेटमेंट दिए थे कि भारत में रिकॉर्ड है छः लाख उन्यासी एटी नाइन थाउजेंड वोटों से आ, पिछले 2019 के लोकसभा चुनाव में। तो उनका कहना था कि अगर जनता आशीर्वाद देगी तो मैं सात लाख वोटों से जीत सकता हूं। लेकिन यहाँ कांग्रेस के पक्ष के दृष्टिकोण से देखें, पिछले लोकसभा चुनाव में प्रमोद जी जब चुनाव लड़े थे तो उनको भी राउंड फिगर साढ़े तीन लाख वोट से ऊपर वोट मिली थी। और विकास उपाध्याय जी जिस तरह से फाइट करते हुए नजर आए और महिलाओं के लिए जो कांग्रेस की न्याय योजना में स्कीम है उसका फॉर्म भराते हुए भी देखा गया, तो निश्चित रूप से बृजमोहन को सफलता तो मिलना ऐसा तय है जिनका उनका जो परफॉर्मेंस रहा है। लेकिन बृजमोहन जी भी पर्टिकुलर रायपुर शहर या दक्षिण को छोड़ करके पहली बार बाहर निकले हैं, जिसमें अन्य लोकसभा सीट भी हैं जहां जाति का, धर्म का, ग्रामीण क्षेत्र भी है। ये बहुत सी बातें। और एक मज़ेदार बात और है अंकित जी, कि जब से बृजमोहन जी चुनाव लड़ रहे हैं, कांग्रेस हर बार उनके अगेंस्ट में प्रत्याशियों का में परिवर्तन की है। ये कभी अवसर नहीं दी कि किसी प्रत्याशी को पराजय का सामना करना पड़ा, चलो दो अवसर तीन अवसर और दें, इस तरह की बातें नहीं है। लेकिन बृजमोहन जी अब केंद्र की राजनीति में जाने वाले हैं। अब केंद्र की राजनीति में अगर बड़ी लीड लेकर के जाते हैं तो वो छत्तीसगढ़ का हो सकता है भविष्य में कैबिनेट में प्रतिनिधित्व करते हुए हम सब देखें, अगर सरकार बनी तो।
भोई जी भी हम भोई जी भी हमारे साथ हैं, उनसे भी जान लेते हैं। बृजमोहन अग्रवाल जी अजय योद्धा माने जाते हैं छत्तीसगढ़ के, और उनके खिलाफ विकास उपाध्याय युवा चेहरे हैं। कांग्रेस ने इस बार उन्हें मैदान में उतारा। 2019 चुनाव में अगर बात करें तो जो पूर्व कैबिनेट मंत्री तत्कालीन कैबिनेट मंत्री रहे हैं राजेश मूणत, उन्हें उन्होंने उन पर विजय हासिल की थी। कैसे देखते हैं इस बार क्या मुकाबला रहेगा रायपुर लोकसभा परिदृश्य में देखें तो?
देखिए अंकित जी, जब बृजमोहन अग्रवाल को कैंडिडेट डिक्लेयर कर दिया गया तो और थोड़ा विलंब हुआ विकास उपाध्याय को घोषित करने में, तो बृजमोहन को घोषित करने के बाद भी लोग मान के चल रहे थे कि रायपुर लोकसभा सीट से तो जीत बृजमोहन अग्रवाल की ही होगी, क्योंकि बृजमोहन अग्रवाल की छवि ऐसी है कि उनका जो भारतीय जनता पार्टी के नेता होने के साथ साथ कांग्रेस में भी उनका दखल है और उनके कांग्रेस से भी संबंध अच्छे हैं और जनता के बीच उनकी है कि हर लोगों की वो मदद करते हैं, हर सुख दुख में लोगों के साथ आते हैं और एक प्रदेश स्तर के नेता माने जाते हैं उनकी। और इस वजह से बृजमोहन अग्रवाल को एक भारतीय जनता पार्टी ने मजबूत कैंडिडेट के तौर पे खड़ा किया, तो उनके घोषित होने के बाद उन लग रहा था कि ये तो जीतेंगे ही जीतेंगे। अब सवाल लीड का है कि कितने लीड से जीतते हैं। रायपुर सीट्स में जीत का मतलब नहीं है, लीड का मतलब है। लीड क्या होता है? बृजमोहन अग्रवाल रायपुर लोकसभा सीट है, यहाँ 23 लाख से अधिक मतदाता हैं और यहाँ 9 विधानसभा आते हैं। और जैसा कि डॉक्टर अजय चंद्राकर ने कहा कि एक सीट जो भाटापारा छोड़कर सभी सीटें जीती हैं। यहाँ ग्रामीण मतदाता भी हैं, शहरी मतदाता में। अभी तक बृजमोहन अग्रवाल रायपुर दक्षिण से 8 बार एमएलए रहे हैं, 90 से वो एमएलए रहे हैं और लगातार जीतते आ रहे हैं और सबसे युवा 30 साल की उम्र में वो मंत्री भी बन गए थे। अब उनकी परीक्षा है कि वो रायपुर दक्षिण से निकलकर पूरे रायपुर संसदीय क्षेत्र में गांव में भी जो उनकी साख छवि और उनको एक प्रदेश स्तर का जमीनी नेता माना जाता है, वो उस परीक्षा में कितने सफल होते हैं और कितने लीड से जीतते हैं और उसमें उनकी साख, और यदि वो अच्छे लीड से जीतते हैं तो निश्चित तौर से केंद्र की राजनीति में उनका महत्व बढ़ेगा और छत्तीसगढ़ के लिए ये अच्छी बात होगी।